हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है योगदान। बेटा कहीं बाहर जा रहा है, गायत्री देवी ने अपने पोते से कहा। हाँ दादी जी, क्यों, आपको कुछ लाना है क्या? मेरे लिए चिप्स का पैकेट लेकर आना, पर हाँ, तुम्हारी माँ की नज़रों से बचाकर, गायत्री देवी ने कहा। वाह वाह माँ जी, क्या सिखा रही हैं आप मेरे बेटे को। आपको खाना है तो खुलकर बताइए, ऐसे मेरे पीठ पीछे क्यों रोते हैं? मैं तो आपका भला ही सोचती हूँ। तभी पीछे से आकर पूजा ने कहा। वो वो जा बेटा, तुम तुम्हारे लिए ही लाओ, मेरे लिए मत लाना, अपना मुंह फुलाकर गायत्री देवी ने कहा। गायत्री देवी ऐसे ही दो तीन दिन मुंह फुलाकर रहीं, पर पूजा को कुछ फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि वो उनके स्वभाव से भली भांति परिचित थी। तीसरे दिन सौरभ यानी कि गायत्री देवी का बेटा हाथ में पॉलीथीन कवर लिए दाखिल हुआ। कवर देखते ही गायत्री देवी की जुबान लपलपा उठी। उन्होंने तपाक से पूछा, कवर में क्या है बेटे? वो माँ, पूजा का आज पूनम का व्रत है तो सेब लाया था। पूरे दिन चाय दूध पर भागदौड़ करती रहती है ना, इसलिए। अच्छा, बहू का इतना ख्याल रखा जाता है और माँ के बारे में तो कोई कुछ सोचता ही नहीं, गायत्री देवी ने मुंह बुचकाते हुए कहा। आपको क्या चाहिए बता दो, अभी लाकर देता हूँ। कुछ नहीं चाहिए मुझे, बस दो वक्त की रोटी भी चैन से खाऊं, वो भी बहुत है मेरे लिए, गायत्री देवी ने कहा। सौरभ माँ का स्वभाव जानता था, इसलिए उसने प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, कुछ हुआ माँ? पूजा ने कुछ कह दिया क्या? आंखों में आंसू लिए गायत्री देवी ने कहा, अब क्या बताऊं बेटा, बहू बहुत टोकती रहती है, कुछ खाने ही नहीं देती। अच्छा एक बात बताओ माँ, पूजा यह सब किसके लिए करती है? आपकी सेहत के लिए ही ना। जब आप उसका सहयोग और समर्थन नहीं करोगे तो आपकी ही तबीयत लड़खड़ाएगी और उस वक्त सब कुछ पूजा को ही करना पड़ेगा। आप ही बताइए कि वो अपनी स्कूल की नौकरी के साथ साथ घर भी बहुत अच्छे तरीके से संभालती है, जिससे मैं और आप बेफिक्र रहते हैं। आपको नहीं लगता कि परिवार में एकजुटता और एकता बनाए रखने में हमें भी हमारा योगदान देना चाहिए? एक और बात माँ, आपको शुगर और ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है। आपको डॉक्टर ने तला भुना और मीठा खाने से परहेज बताया है, फिर भी पूजा आपका ख्याल रखते हुए आपको सब कुछ खाने को देती है। ऊपर से आपको बदहजमी का भी प्रॉब्लम है, तो कई बार मोशंस ज़्यादा हो जाता है तो कई बार बिल्कुल बंद। तो ऐसे समय में पूजा आपको टोके नहीं तो और क्या करे? आप ही बताइए माँ, हम उसकी कोई मदद तो नहीं कर सकते। पर क्या जानबूझकर हम हमारी सेहत बिगाड़कर उसका काम बढ़ाएं? उसमें हमारा प्यार है या उसकी बात मानकर चलने में हमारी खुशियां हैं? थोड़ी देर सोचने के बाद गायत्री देवी ने पूजा को बुलाया और स्नेह और प्यार जताते हुए कहा, पिछले जन्म में मैंने कुछ अच्छे काम किए होंगे जिससे मुझे बेटी जैसी बहू मिली है। आज से मैं तुम्हारी टीम में हूँ, जो तुम कहोगी वही मैं करूँगी। गायत्री देवी की बात सुनकर पूजा ने उन्हें गले लगा लिया और कहा।
माँ, मुझे माफ़ कर देना, मैं आपके साथ बड़ी सख्ताई से पेश आई हूँ। एक ही शर्त पर माफ़ी मिलेगी, मुझे चाय के साथ पकौड़े खिला दे तो। गायत्री देवी के इतना कहने पर घर हंसी के ठहाके से गूंज उठा। आशा करती हूँ दोस्तों, आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।